Hello my dear students, welcome back to my YouTube channel. प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class 12th English Grammar का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक antonyms, जिसे हिंदी में विलोम कहते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण विलोम आज हम करवाने वाले हैं, जिसमें 30 विलोम, 30 antonyms रिपीटेड, मतलब जो परीक्षा में बार-बार पूछा जाता है उसको हम देखने वाले हैं, क्योंकि यूपी बोर्ड जो है वो बार-बार रिपीटेड क्वेश्चन ही पूछता है। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगा आप सभी से कि जो नए बच्चे हमसे जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ साझा जरूर करें और इस चैनल को सपोर्ट करें। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, class 12th English Grammar antonyms है। antonyms मतलब विलोम होता है, antonyms मतलब विलोम होता है, ठीक है। इसमें important antonyms करने वाले हैं, जिसमें thirty important, thirty important antonyms हम लोग देखने वाले हैं, जो परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और ये एमसीक्यू, एमसीक्यू के रूप में हम लेके आए हैं, जिससे आपको क्या होगा, दिमाग में थोड़ा जल्दी बैठ जाएगा। तो चलिए चलते हैं, कक्षा को, क्लास को शुरू करते हैं। तो पहला है, कह रहा है द antonyms ऑफ एबंडन, ठीक है। एबंडन कह रहा है, एबंडन का antonyms क्या होगा? तो एबंडन मतलब जो बेटा होता है, एबंडन का मतलब होता है छोड़ देना, ठीक है। एबंडन का क्या मतलब होता है? छोड़ देना। तो अब एबंडन का छोड़ देना और adopt, A D O P T, adopt मतलब होता है गोद लेना, ठीक है। मतलब किसी को छोड़ देना और किसी को गोद लेना या पकड़ लेना भी कह सकते हैं, ठीक है भैया, पकड़ लेना या गोद लेना। तो एबंडन का जो antonyms होगा, एबंडन का antonyms होगा वो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एडॉप्ट। एडॉप्ट ही क्या हो जाएगा? एबंडन का antonyms हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आई? तो एबंडन का antonyms क्या हो जाएगा? एडॉप्ट हो जाएगा, ठीक है भैया, एडॉप्ट हो जाएगा एबंडन का antonyms. बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, कई बार पूछा जा चुका है। चलिए दूसरा देखते हैं। दूसरा है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, डाल लीजिएगा इस पे, ठीक है भैया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। कह रहा है the antonyms of the ignorance. Ignorance का क्या है? इग्नोरेंस का antonyms बताइए। तो इग्नोरेंस मतलब होता है प्यारे बच्चों अज्ञान। क्या होता है? अज्ञान, अज्ञानी जिसे कहते हैं, जिसे ज्ञान ना हो किसी चीज का।
तो इसका जो antonyms होगा वो क्या हो जाएगा? अज्ञानी का ज्ञानी हो जाएगा। ठीक है, तो नॉलेज, नॉलेज मतलब ज्ञान हो जाएगा। ठीक है, ज्ञान या ज्ञानी। तो इसका जो antonyms हो जाएगा, तो इग्नोरेंस का जो antonyms होगा प्यारे बच्चों वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा नॉलेज। ठीक है, इसको आप लोग लिख जरूर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि ये परीक्षा के लिए बहुत ही important antonyms है। तो इग्नोरेंस का क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? नॉलेज हो जाएगा, ज्ञान हो जाएगा, अज्ञान का ज्ञान। ठीक है, क्लियर है। चलिए अगले, अगले antonyms पर चलते हैं। अगला है द antonyms ऑफ द स्ट्रिक्ट। ठीक है, स्ट्रिक्ट, तो स्ट्रिक्ट मतलब प्यारे बच्चों होता है कठोर। क्या होता है? कठोर। प्यारे बच्चों स्ट्रिक्ट मतलब क्या होता है? कठोर होता है। ठीक है, स्ट्रिक्ट मतलब कठोर। ठीक है, तो अब कठोर का क्या होता है? कठोर मतलब कठोर जो है इसका अपोजिट हो जाएगा उदार। ठीक है, तो बिलो होगा नहीं, डाउन होगा नहीं, फर्म होगा नहीं, अब इसका हो जाएगा lenient. Option number A, option number A lenient. Lenient मतलब होता है उदार। ठीक है, तो स्ट्रिक्ट का, स्ट्रिक्ट का अपोजिट हो जाएगा लेनियंट। क्लियर है, क्या हो जाएगा? लेनियंट। ठीक, तो द antonyms ऑफ स्ट्रिक्ट का क्या हो जाएगा? लेनियंट हो जाएगा। लेनियंट मतलब उदार और स्ट्रिक्ट मतलब कठोर। क्लियर है। चलिए चौथे पर चलते हैं। चौथा आपका है कह रहा है द antonyms ऑफ बेस। तो बेस मतलब, बेस जानते हो, बेस मतलब क्या होता है? आधार। एक आधार होता है। बेस मतलब क्या होता है? आधार होता है। तो बेस मतलब हो जाएगा प्यारे बच्चों आधार। ठीक, बेस मतलब क्या हो जाएगा? आधार। तो आधार मतलब नीचे वाला यही तो होता है बेस। कोई चीज होता है, ये, ये एक मंजिल है शायद, देखो ये, ये कोई चीज है मंजिल टाइप का, तो यही तो इसका आधार हुआ, यही तो बेस हो गया, यही इसी को तो बेस कहते हैं, नीचे वाला भाग ये बेस हो गया। आधार और टॉप, ये ऊपर वाला सिरा, तो आधार का क्या हो जाएगा? टॉप हो जाएगा। देखो ऑप्शन में आपके दिया गया है टॉप। ठीक है, तो बेस का antonyms क्या हो जाएगा? टॉप हो जाएगा। टॉप मतलब ऊपर। ठीक है, समझ गए ना। जैसे कोई मंजिल बनी हुई है, कोई मंजिल है टा, लंबा टावर टाइप का, तो ये उसका आधार हो गया। निचले वाला भाग क्या हुआ? आधार, और उसका अपोजिट ऊपर वाला भाग हो गया, टॉप हो गया, बेस हो गया और टॉप हो गया। ठीक है, तो बेस का जो अपोजिट होगा या बेस का antonyms होगा वो क्या हो जाएगा? टीओपी टॉप मतलब ऊपर, और बीएससी बेस मतलब क्या होता है? बेस मतलब आधार। ठीक है, तो चलिए पांचवें क्वेश्चन पर। पांचवा क्वेश्चन है, कह रहा है the antonyms of the ठीक है, पांचवा क्वेश्चन है the antonyms of the extravagant. ठीक है, extravagant, antonyms of extravagant. Extravagant का क्या बताइए, अपोजिट, antonyms, विलोम सब बताइए। तो पहले हम जान लेते हैं एक्स्ट्रावेगेंट मतलब होता क्या है। तो प्यारे बच्चों, जो एक्स्ट्रावेगेंट मतलब होता है, इसका मतलब होता है फिजूल खर्चा। मतलब ऐसा कोई व्यक्ति होता ना, आपके दोस्त मित्र होंगे, ऐसे कुछ होंगे ना जो बहुत ज्यादा फिजूल खर्ची करते होंगे, जहां पर खर्चा करने का कोई मतलब तात्पर्य ही नहीं ना, जहां एक रुपए खर्चे करने की जरूरत होती वहां दस दस पचास पचास सौ सौ रुपए खर्चा करते हैं, फिजूल खर्च। ठीक है, तो फिजूल खर्च वाले को बोलते हैं एक्स्ट्रावेगेंट। ठीक, तो अब, अब इसका क्या हो जाएगा, इसका जो अपोजिट हो जाएगा, जो इसका antonyms हो जाएगा प्यारे बच्चों, वो माइजर हो जाएगा। माइजर मतलब होता है कंजूस, मतलब एक तरफ क्या है, एक तरफ फिजूल खर्च करने वाला है, बहुत ज्यादा खर्चवा, कहते ना भैया ये बहुत खर्चवा है। ठीक है, एक लगे पैसा रुकते नहीं, जितना पाओ थे पैसा सब उड़ा देते, बहुत ज्यादा खर्चा करते हैं, तो ये होएगा फिजूल खर्चा। और उसका क्या हो जाएगा, कंजूस, मतलब जो बिल्कुल पैसा खर्च ही नहीं करना चाहता है, माइजर हो गया। ठीक है, मतलब क्या है, वो पैसा खर्च ही नहीं करना चाहता है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका, माइजर हो जाएगा। ठीक है, कंजूस जिसे बोलते हैं। समझ में आ रहा है? चलिए क्वेश्चन नंबर छठे की ओर चलते हैं। छठा कह रहा है the antonyms of attack. Attack का antonyms, तो ये सारे लोग जानते हैं अटैक मतलब क्या होता है, आक्रमण। ये सारे बहुत ही महत्वपूर्ण है भैया, इस चीज को ध्यान में रखना। आक्रमण, अटैक मतलब आक्रमण, ठीक है भैया। और इसका antonyms क्या हो जाएगा, डिफेंड। जब अटैक कोई करेगा तो आपको डिफेंड करना होगा, बचाव करना होगा या रक्षा करना हो जाएगा। ठीक है भैया, बचाव करना या रक्षा करना। तो अटैक का क्या हो जाएगा, डिफेंड हो जाएगा। क्लियर है, अटैक का डिफेंड। चलिए अगला देखते हैं antonyms. क्वेश्चन नंबर सातवां कह रहा है the antonyms of the seldom. Seldom का, सेल्डम का क्या करना है, antonyms बताना है। तो सेल्डम मतलब होता है प्यारे बच्चों कभी कभी। सेल्डम मतलब क्या होता है, कभी कभी। सेल्डम मतलब कभी कभी। अब सेल्डम मतलब रेयरली होगा नहीं, ऑफन हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, ऑफन मतलब होता है अक्सर। तो सेल्डम का हो जाएगा ऑफन। सेल्डम मतलब कभी कभी और ऑफन मतलब अक्सर। तो सेल्डम का जो antonyms होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ऑफन। ठीक है, अक्सर। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवें की ओर। तो आठवां क्वेश्चन आपका है कह रहा है the antonyms of the रफली, ठीक है, रफली का antonyms आपको बताना है। तो रफली मतलब होता है जो प्यारे बच्चों अंदाजन, ठीक है, रफली मतलब क्या होता है, अंदाजन। जैसे उसने कहा कि मैंने अंदाजन पांच घंटे पढ़े, ठीक है, मैंने रफली पांच घंटे पढ़े हैं, लेकिन अब जब वो रफली पढ़ रहा है तो, तो आपने कहा मैंने एग्जैक्टली पढ़ा है, मैंने एकदम बिल्कुल बिल्कुल पांच घंटे पढ़े हैं, एग्जैक्टली पढ़ा है, बिल्कुल पढ़ा है। उसने कहा मैंने रफली पढ़ा है और आपने कहा मैंने क्या पढ़ा है, एग्जैक्टली पढ़ा है। एग्जैक्टली मतलब बिल्कुल। तो रफली का जो antonyms होगा वो क्या हो जाएगा, वह एग्जैक्टली हो जाएगा, बिल्कुल। जैसे उसने कहा मैंने रफली पढ़ा, आपने कहा एग्जैक्टली पढ़ा है। उसने कहा मैंने अंदाजन पढ़ा, आपने कहा मैंने बिल्कुल पक्का है कि मैंने इतना पढ़ा ही पढ़ा है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर। तो अगला है the antonyms of the voluntary, ठीक है, antonyms ऑफ वॉलेंट्री। वॉलेंट्री मतलब होता है स्वैच्छिक, ठीक है, क्या होता है, स्वैच्छिक मतलब अपने इच्छा अनुसार, ठीक है भैया, अपने इच्छा अनुसार। वॉलेंट्री मतलब स्वैच्छिक अर्थात अपने इच्छा अनुसार। तो वॉलेंट्री का antonyms क्या हो जाएगा, कंपलसरी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कंपलसरी, अनिवार्य। एक होता है अपनी इच्छा अनुसार और एक होता है अनिवार्य, इसको करना ही करना है। तो वॉलेंट्री मतलब होता है स्वैच्छिक और कंपलसरी मतलब होता है अनिवार्य, मतलब इसको करना ही करना है। और स्वैच्छिक मतलब आपकी इच्छा हो तो करो, ना करना हो तो ना करो। और कंपलसरी, तो वॉलेंट्री का जो antonyms होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा भैया कंपलसरी, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर दसवें की ओर। दसवां क्वेश्चन आपका कह रहा है, कह रहा है the antonyms of thrift. Thrift मतलब होता है किफायत, किफायत मतलब बचाओ या बचाना, किसी चीज का सेविंग करना, बचाना, किसी चीज का बचाना, जैसे पैसा वैसा बचाया जाता है ना, सेविंग किया जाता है, बस उसी चीज को। तो किफायत का क्या हो जाएगा, किफायत का हो रहा वेस्ट हो जाएगा, बर्बाद करना, ऑप्शन नंबर सी। तो थ्रिफ्ट का जो antonyms होगा वो क्या होगा, थ्रिफ्ट का antonyms हो जाएगा वेस्ट, ठीक है। थ्रिफ्ट का antonyms, सॉरी थ्रिफ्ट का antonyms वेस्ट हो जाएगा, किफायत का हो जाएगा वेस्ट, ठीक है, बर्बाद करना। चलिए antonyms अगला कह रहा था antonyms ऑफ बूस्ट। बूस्ट मतलब होता है बढ़ावा देना, ठीक है, बूस्ट मतलब क्या होता है, बढ़ावा देना, ठीक है भैया। तो बूस्ट का जो antonyms होगा वो हो जाएगा हाइडर, हीडर, ठीक है, हीडर हो जाएगा, H I N D R, hinder मतलब होता है बाधा पहुंचाना, वो किसी चीज का बढ़ावा दे रहा है और आप उसमें क्या कर रहे हैं, बाधा पहुंचा रहे हैं। ठीक है भैया, तो बूस्ट का क्या हो जाएगा, हिडर हो जाएगा। H I N D R hinder मतलब बाधा पहुंचाना। ठीक, चलिए antonyms नंबर ट्वेल्व, बारहवां क्वेश्चन आपका है, कह रहा the antonyms of the sympathy. Sympathy मतलब होता है सहानुभूति, सहानुभूति, किसी के प्रति सहानुभूति। ठीक है भैया, किसी के प्रति सहानुभूति, तो संपैथी का हो जाएगा अपैथी। ठीक है भैया, उदासीन, संपैथी का याद रखना उदासीन होता है अपैथी। ठीक है, A P A T H Y apathy होता है, संपैथी का क्या हो जाएगा, अफैथी हो जाएगा। इंपॉर्टेंट antonyms है ये, ठीक है, मार करके चलना। चलिए अगले क्वेश्चन, तो अगला है द antonyms ऑफ कीन। ठीक है, K double E N keen, keen का antonyms आपको बताना है। तो कीन मतलब होता है उत्सुक, या चंचल कह सकते हैं, या एक्टिव कह सकते हैं, फुर्तीला कह सकते हैं। ठीक है, कीन का मतलब तो इसका हो जाएगा डल। ठीक है भैया, डल मतलब सुस्त। जो चंचल है, फुर्तीला है, एक्टिव है, उत्सुक है, तो कीन का जो antonyms होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा डल। ठीक है, क्लियर हो रहा है ना बच्चों? तो कीन का antonyms डल। ठीक, कीन का antonyms डल। आगे बढ़ा जाए, चलिए चौदह क्वेश्चन कह रहा the antonyms of the seldom, ये तो पढ़ा दिया था सेल्डम वाला, कहां से आ गया, आफन हो जाएगा इसका। ठीक है भैया, चलो अगले चलते हैं। अगला है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, 2024 में इस बार जो परीक्षा हुई थी ना, ये आया था शब्द सेकुलर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है भैया, पूछ लेता है हर बार। कह रहा है सेकुलर, सेकुलर मतलब होता है धर्मनिरपेक्ष, मतलब किसी भी धर्म को ना मानने वाला, धर्मनिरपेक्ष सेकुलर। और सेकुलर का क्या हो जाएगा, रिलीजियस हो जाएगा। ठीक है, मतलब धार्मिक व्यक्ति। हर बार कहीं ना कहीं कंपटीशन में जाएंगे तब भी ये सारे शब्द आपको मिल जाएंगे भैया। तो सेकुलर का जो antonyms है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा रिलीजियस। रिलीजियस मतलब धार्मिक। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पर। अगला है antonyms ऑफ कॉम्प्लिकेटेड। कॉम्प्लिकेटेड का antonyms आपको बताना है। तो कॉम्प्लिकेटेड मतलब होता है उलझा हुआ, उलझा हुआ। किसी भी चीज को क्या होता है, जैसे ईयरफोन होता है ना, उलझा होता है, तो उलझा हुआ का क्या हो जाएगा, सिंपल हो जाएगा। सिंपल मतलब साधारण, कोई चीज उलझा हुआ है और कोई चीज क्या है, एकदम साधारण है, एकदम सिंपल है, उलझा हुआ नहीं है। ठीक है भैया, समझ में आया? तो कॉम्प्लिकेटेड का, कॉम्प्लिकेटेड का क्या हो जाएगा, antonyms हो जाएगा सिंपल। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे कह रहे the antonyms of happy. Happy का खुश, हैप्पी का खुश, और खुशी का क्या हो जाएगा, सैड हो जाएगा, दुखी। ठीक है, या दुख, सैड का दुखी हो जाएगा भैया, तो हैप्पी का antonyms सैड। चलिए अगले क्वेश्चन पे, अगला है द antonyms ऑफ हीट। ठीक है, हीट, हीट मतलब होता है गर्म, तो गर्म का antonyms क्या हो जाएगा, कोल्ड हो जाएगा। कोल्ड, कोल्ड मतलब ठंडा। कभी कभी आसान भी पूछ लेता है, फंस जाते हैं बच्चे। चलिए अगला, the antonyms of enjoy. Enjoy मतलब आनंद लेना। ठीक है, मतलब जैसे वो अपनी नौकरी में क्या कर रहा है, आनंद ले रहा, कोई वो कार्य कर रहा है उसमें आनंद ले रहा है। ठीक है भैया, तो इसका क्या हो जाएगा, हेट, मतलब वह अपनी नौकरी से घृणा कर रहा है, हेट कर रहा है, नौकरी में आनंद नहीं ले पा रहा है। ठीक, तो इंजॉय का, इंजॉय का क्या हो जाएगा, हेट हो जाएगा। अगला है the antonyms of easy. Easy मतलब क्या होता है, इजी मतलब होता है आसान, आसान। ठीक है, तो antonyms आसान का, इजी का। ठीक है, तो इजी का क्या हो जाएगा, डिफिकल्ट हो जाएगा, यानी कि मुश्किल या कठिन। आसान का मुश्किल या कठिन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर अब 21, एक्सेप्ट। ठीक है भैया, अभी तक हमने एमसीक्यू में देखा है, अब क्या करेंगे, अब सीधा सीधा देख लेंगे। तो एक्सेप्ट मतलब होता है किसी चीज को क्या कर लेना, स्वीकार कर लेना, स्वीकार करना। तो एक्सेप्ट का जो antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा रिजेक्ट। ठीक है भैया, एक्सेप्ट का क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। अगला है अलाइव। तो अलाइव मतलब होता है जीवित, जीवित, और इसका जो अपोजिट होगा यानी कि antonyms होगा डेड, डेड मतलब मृत। ठीक है, चलिए अगला है एक्टिव। एक्टिव का हो जाएगा, एक्टिव मतलब होता है फुर्तीला कह सकते हैं, चंचल कह सकते हैं। तो एक्टिव का हो जाएगा इनएक्टिव, इन एक्टिव, एक्टिव का इनएक्टिव। ठीक है, अगला है, अगला आपका है इक्लिप्स। इक्लिप्स मतलब होता है ग्रहण। तो इक्लिप्स, इक्लिप्स का जो antonyms होगा वो हो जाएगा भैया इनलार्ज, इनलार्ज मतलब होता है बड़े आकार में। अगला है वाइटल। वाइटल मतलब होता है प्यारे बच्चों महत्वपूर्ण। वाइटल मतलब महत्वपूर्ण, तो इसका हो जाएगा अनइम्पॉर्टेंट। अनइम्पॉर्टेंट मतलब महत्वहीन। एक महत्वपूर्ण है, एक महत्वहीन है, ठीक है भैया। अगला है क्रिटिसाइज। क्रिटिसाइज मतलब होता है आलोचना करना, आलोचना करना, ठीक है। तो किसी चीज का आलोचना किया जाएगा तो किसी चीज का क्या किया जाएगा, अप्रिसिएट किया जाएगा, प्रशंसा। इसका हो जाएगा प्रशंसा करना, अप्रिसिएट, प्रशंसा करना। अगला है हारमोनी। तो हारमोनी का हो जाएगा प्यारे बच्चों समन्वय। हारमोनी को हिंदी में बोलते हैं समन्वय। इसका जो antonyms होगा वो हो जाएगा डिस्कॉर्ड। डिस्कॉर्ड मतलब कलह करना। अगला antonyms आपका है एमनेस्टी, ठीक है। एमनेस्टी, एमनेस्टी मतलब होता है माफ करना, मतलब सभी को माफ कर देना। तो इसका antonyms होगा पनिशमेंट, मतलब पनिशमेंट मतलब दंड देना, दंड देना, पनिशमेंट। अगला है हॉस्टाइल। तो हॉस्टाइल मतलब होता है शत्रुतापूर्ण। हॉस्टाइल मतलब होता है शत्रुतापूर्ण, ठीक है भैया। और इसका जो antonyms होगा वो हो जाएगा फ्रेंडली, मित्रतापूर्ण, मित्रता, मित्रतापूर्ण, हम्म, मित्रतापूर्ण, ठीक है। अगला आपका है एंटोनिम इंटर। इंटर मतलब होता है प्रवेश, ठीक भैया, इंटर मतलब प्रवेश, और प्रवेश का अपोजिट होगा एग्जिट। एग्जिट मतलब बाहर निकलना। तो इस तरीके से आपके 30 antonyms, ये बहुत ही important antonyms हमने करवा दिए। वीडियो कैसी लगी आपको जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।